नमस्कार किसान भाइयों, JD NEWS यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। महत्वपूर्ण जानकारी व आलू के ताज़ा Mandi bhav सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसान भाइयों, बात करें आलू की तो एकदम से आलू के Rate गिर गए हैं, जिससे आलू किसान संकट में आ गए हैं। एकदम से आलू गिरने से किसान भाई परेशान दिखाई दे रहे हैं। आलू के Rate गिरने के पीछे काफ़ी हद तक सरकार की नीतियां जिम्मेदार हैं। सरकार ने आलू को लेकर आज तक कोई ठोस पॉलिसी भी नहीं बनाई। जब फसल देश में बम्पर है तो निर्यात करना चाहिए, लेकिन सरकारें ऐसा नहीं करती। सरकार के अलावा काफ़ी हद तक राष्ट्रीय मीडिया भी जिम्मेवार है। जब थोड़े दाम सही मिल रहे होते हैं तो हल्ला मचाना शुरू कर देते हैं। ऐसे में सोशल मीडिया से अनुरोध है और दायित्व भी बनता है कि किसानों की आवाज़ लगातार उठाएं, जिससे सरकार पर कुछ दबाव बन सके, ताकि सरकार किसानों की खराब खराब हालत की तरफ ध्यान दे। बात करें आलू के दाम की तो पंजाब से आए नए आलू ने Farrukhabad के आलू को बैकफुट पर धकेल दिया है। पंजाब का आलू बाजार में पहुंचते ही Farrukhabad के आलू के दाम एकदम से गिर गए। शीतगृह में भंडारित पुराने आलू का भाव लुढ़क कर मात्र एक सौ अस्सी रुपये प्रति पैकेट तक आ गया है। आलू के दाम काफ़ी गिर गए हैं। नए आलू के दाम मात्र 500 से 600 रुपये प्रति पैकेट तक आ गए हैं। किसानों ने फसल में जो लागत लगाई थी वो भी नहीं निकल रही। पुराने आलू का तो बाजार में पहुंचाने तक का खर्चा निकलना मुश्किल हो रहा है। सरकार ने अगर समय रहते हुए आलू किसानों की हालत की तरफ ध्यान नहीं दिया तो किसान बर्बाद हो जाएंगे। सरकार व मीडिया से अनुरोध है कि वो चमक भरी दुनिया से बाहर निकलकर किसानों की हालत की तरफ भी ध्यान दें, जिससे किसानों की थोड़ी हालत सुधर सके। धन्यवाद।